नमस्कार, मैं हूं विवेक, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत करता हूं। संविधान और भारत की सीरीज में आज बात राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि असल में राष्ट्रपति को सात प्रकार की शक्तियां प्राप्त होती हैं, जो कार्यकारी से शुरू होकर विधायी, न्यायिक और कूटनीतिक, सैन्य और एक महत्वपूर्ण शक्ति जिसे हम कहते हैं आपातकालीन शक्तियां। इसके अलावा आप सबने सुना होगा कि राष्ट्रपति के पास फांसी या उस किसी भी सज़ा पा चुके लोगों को माफ़ी देने का अधिकार होता है, जो राष्ट्रपति की एक महत्वपूर्ण शक्ति होती है। संविधान के अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति को उन व्यक्तियों को क्षमा करने की या शक्ति प्रदान की गई है, जिन मामलों में यह शक्ति प्रदान की गई है वो मामले हो सकते हैं कि संघीय विधि विरुद्ध अपराध हो, या फिर दंड पा चुका न्याय न्याय न्यायालय से दंड पा चुका व्यक्ति हो, या फिर दंड का स्वरूप मृत्युदंड हो। आपको पता है कि सबसे अहम जो इसमें बात होती है कि राष्ट्रपति को लिए गए इस फैसले को कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती। हालांकि कोर्ट यह ज़रूर देखता है कि राष्ट्रपति ने फैसले के दौरान सभी तथ्यों को ध्यान से देखा है या नहीं। आपको बताएं कि संसद में विश्वास मत खो चुका मंत्रिपरिषद अगर लोकसभा को भंग भंग करने की मांग करता है या कहता है तो उस मंत्रिपरिषद को भंग करने का अधिकार राष्ट्रपति को ही होता है, और उसकी मंशा को दोबारा चुनाव कराने की अगर होती है तो राष्ट्रपति उस सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं होता। राष्ट्रपति यह पहले देखता है कि क्या कोई गठबंधन है जो स्थायी सरकार बना सके। सदन में विश्वास मत खो चुका मंत्रिपरिषद अगर खुद इस्तीफा ना दे तो राष्ट्रपति उसे बर्खास्त भी कर सकता है। आपको बताएं कि राष्ट्रपति की जो कूटनीतिक शक्तियों की प्राप्त हैं उनके बारे में अगर हम आपसे बात करें तो देश में जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौते होते हैं वह राष्ट्रपति के नाम पर ही किए जाते हैं। हालांकि इसके लिए संसद की अनुमति लेना अनिवार्य होता है और अंतर्राष्ट्रीय मंच युवा मामलों में भारत का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। कूटनीतिक जैसे राजदूतों की नियुक्ति उच्चायुक्तों को भेजा जाता है, उनका स्वागत किया जाता है। अन्य देशों से जो राजदूत आते हैं उनका भी स्वागत किया जाता है, वो राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रपति की सैन्य शक्तियां एक महत्वपूर्ण शक्ति मानी जाती है देश में। उनके बारे में अगर हम आपसे बात करें तो भारत में सैन्य बलों का सर्वोच्चतम पद सेनापति का होता है और वो राष्ट्रपति के पास ही होता है। क्षमता में अव्वल थल सेना हो या जल सेना हो या वायु सेना हो, इनके प्रमुखों की नियुक्ति राष्ट्रपति ही करता है।
किसी देश से युद्ध की समाप्ति की घोषणा राष्ट्रपति करता है, किंतु यह संसद की अनुमति के बारे में होता है। अगर हम राष्ट्रपति की न्यायिक शक्तियों के बारे में बात करें, जो एक न्याय से जुड़ी शक्तियां महत्वपूर्ण शक्तियां होती हैं, तो राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय या मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति या उच्च न्यायालय न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। आपको बताएं कि अगर राष्ट्रपति किसी से न्यायालय के के समक्ष सलाह ले सकता है, उच्च न्यायालय से या सर्वोच्च न्यायालय से, राष्ट्रपति इस न्यायालय में सलाह में, परंतु एक चीज़ का ध्यान होता है कि उच्चतम न्यायालय की यह सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी नहीं हो सकती, वह स्वतंत्र होता है क्योंकि वह देश का राष्ट्रपति है। देश का राष्ट्रपति ही महानियंत्रक, लेखा परीक्षक, इसके साथ ही लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग या अन्य की रिपोर्ट संसद के समक्ष रखता है, जो एक महत्वपूर्ण शक्ति देश के राष्ट्रपति की होती है। तो ऐसी तमाम शक्तियां हैं देश के राष्ट्रपति को जो भारत में प्राप्त है। आगे के भागों में हम बात करेंगे राष्ट्रपति की अन्य शक्तियों के बारे में और एक महत्वपूर्ण शक्ति जिसे हम आपातकालीन शक्ति कहते हैं, और देश में आपातकाल किन परिस्थितियों में लगा सकता है राष्ट्रपति, इन सभी के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे आगे भागों में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।